मैं इस वक्त Bihar की राजधानी पटना में हूं और आप मेरे पीछे जो लंबी लाइनें देख रहे हैं, यह मतदान के लिए नहीं है, नोटबंदी के लिए नहीं है, यह प्याज लेने वालों की भीड़ है। सुबह से ही लोग यहां पर परेशान हैं। दो से तीन घंटे यहां पर लोग समय दे रहे हैं केवल दो किलो प्याज के लिए। बिस्कोमान के तरफ से पैंतीस रुपये प्रति किलो प्याज दिया जा रहा है, दो किलो एक आदमी को प्याज दिया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि आप देख सकते हैं कि जो प्याज दे रहे हैं, यानी जो बिस्कोमान के स्टाफ हैं, उन्होंने हेलमेट लगा रखा है। सीधा उनसे बात करते हैं। ये बताइए, आप लोगों ने हेलमेट क्यों रखा, लगा रखा है?
हेलमेट इसलिए लगा रखे हैं कि यहाँ पर ना किसी कोई भी प्रशासन का कोई मदद है, ना कोई प्रशासन है। वो हंगामा के चलते कई जगह हो चुका है, इसलिए हम लोग हेलमेट लगा के कार्यक्रम।
तो लोगों की इतनी गैदरिंग है, प्रशासन यहाँ पर नहीं है,
को, कोई प्रशासन नहीं है यहाँ पर। लोगों का काफ़ी गैदरिंग है, वो हंगामा हो रहा है, और को, न कोई प्रशासन है न कोई है, इस कारण बस हम लोग हेलमेट लगा के कार्यक्रम कर रहे हैं।
तो सबसे बड़ी बात है कि आप देख सकते हैं लोगों की इतनी गैदरिंग है, उसके बावजूद यहाँ पर प्रशासन नहीं है। और इनको इसके पहले भी जो पर, पटना में कई जगहों पर जो प्याज बांटा जा रहा था, वहाँ पर लड़ाई झगड़े की स्थिति जो है वह उत्पन्न हो रही थी और उसके बाद भी प्रशासन के तरफ से जो मदद है वह नहीं मिल पा रहा है। उसी के डर से जो बिस्कोमान के स्टाफ है उन्होंने हेलमेट लगा रखा है। सबसे बड़ी बात है, ये बताइए, आपको नहीं लगता है कि इतनी बड़ी गैदरिंग है, प्रशासन का होना चाहिए यहाँ पर?
बहुत जरूरी है प्रशासन होना यहाँ पर। मजाक बना के रखे हैं देश को एकदम, Bihar को।
पुलिस आई थी क्या?
पुलिस आई थी, प्याज ली, चली गई। क्या है यह? ये क्या है? देश में हो क्या रहा है? आ? कुछ होने वाला नहीं है देश का, हमेशा ऐसे ही रहेगा।
पुलिस आई थी, प्याज लेकर चली गई। यानी पुलिस का काम है सुरक्षा देना, लेकिन पुलिस यहाँ पर आई, प्याज ली और चली गई। ये बताइए कितनी बड़ी राहत है, क्योंकि यहाँ पर पैंतीस रुपये किलो प्याज बिक रहा है।
यहाँ पे बहुत राहत है। मार्केट में अस्सी रुपये के जी है और यहाँ पर पैंतीस रुपये के जी है। तो मतलब सत्तर रुपये में दो के जी, मतलब समथिंग हमको पाँच रुपये बच रहा है। जो हम सत्तर रुपये में ले रहे हैं दो के जी और मार्केट में अस्सी में एक के जी हो रहा है। इसी में बहुत बेनिफिट हो रहा है सरकार के लिए, इसलिए धन्यवाद।
कितने देर से लाइन में लगी हुई है?
घंटे से दो घंटे से लाइन में लगे हुए हैं, अभी तक प्याज मिला भी नहीं है।
पैंतीस रुपया के चलते प्याज बाल बच्चा के छोड़ करके यहाँ परेशानी हो रहा है। काम धंधा छोड़ के कौन गरीब आदमी कमाएगा कि यहाँ प्याज में नंबर लगेगा? यही मार्केट में आता तो कभी भी जाकर के आदमी ले सकता, तो बालो बच्चा ले परेशानी नहीं ना होता।
तो सरकार से अपील करेंगे कि मार्केट में भी पैंतीस रुपये किलो मुहैया कराएं।
हाँ, वो पैंतीस रुपये देवे, तीस रुपये गरीब आदमी बीस पच्चीस रुपया दे सकता है, आदमी ले ले सकता है। सरकार के बोलिए पैंतीस रुपया तीस रुपया कैसे देगा? गरीब आदमी कहाँ से लेगा? जो कमाएगा सौ रुपया दो सौ रुपया तो पैंतीस रुपया चालीस रुपया प्याज कैसे खाएगा बताइए।
ये बताइए, बिस्कोमान जो आज प्याज बांट रहा है, लेकिन उसका कहना है कि कल से वो बंद कर देगा क्योंकि उसको सुरक्षा नहीं मिल रहा है। आपको लगता है कि जरूर प्रशासन को सुरक्षा मुहैया करानी चाहिए?
प्रशासन को सुरक्षा मुहैया कराना चाहिए जिससे जनता को सुविधा हो।
कारण ये तो बहुत राहत की बात है ना कि कम से कम पैंतीस रुपए किलो लोगों को मिल रहा है।
हाँ, ये तो है, लेकिन होता क्या है, एक आदमी लेते हैं, दोबारा फिर लग जाते हैं लाइन में, तो अगले को नहीं मिलता है। यही हो रहा है यहाँ। इसके लिए चाहिए कि एक कम से कम सिपाही एक दो रहे, लाइन को इधर उधर नहीं होने दे, बस।
तो ये स्थिति आप देख सकते हैं, लंबी लाइन है, यानी लोग दो से तीन घंटे का इंतजार कर रहे हैं केवल दो किलो प्याज लेने के लिए। सबसे बड़ी बात है कि निश्चित रूप से यह जो लंबी लाइन है यह नोटबंदी की याद दिलाती है, यह याद दिलाती है कि लोग मतदान करने के लिए यानी वोट करने के लिए इतनी लंबी लाइन लगाकर अपना वोट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आज पटना में प्याज के लिए लोगों को दो से तीन घंटा इंतजार करना पड़ रहा है। उसके बावजूद प्रशासन की जो मदद है जो बिस्कोमान को मिलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। कैमरामैन सनी के साथ सौरभ कुमार, पटना, न्यूज़ चौबीस।